हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरे यूट्यूब चैनल bio-UNIVERSE पर आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्लास 11 biology के चैप्टर 14 जो कि है रेस्पिरेशन इन plants. तो इस चैप्टर के आगे के हिस्से को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। तो जहाँ पे हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो को एंड किया था उसी से हम लोग इस वीडियो को शुरू करने वाले हैं। हम लोगों ने इससे पहले एरोबिक रेस्पिरेशन तक डिस्कस कर लिया था, यहाँ तक, जिसमें कि हम लोगों ने समझा था कि जहाँ ऑक्सीजन पाया जाएगा वहीं पे एरोबिक रेस्पिरेशन होगा और जहाँ ऑक्सीजन नहीं होगा वहाँ एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा। आज की इस टॉपिक को और इस वीडियो को हम लोग शुरू करेंगे ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल से। तो देर नहीं करते हुए हम लोग अपने डिस्कशन को शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि आप लोग को जो पर्पज़ के लिए आप मेरे चैनल पे आए हैं वो तभी पूरा होगा जब इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। Tricarboxylic acid cycle. The TCA cycle starts within the condensation of acetyl group with oxaloacetic acid and water to yield citric acid. The reaction is catalyzed by the enzyme citrate synthase and a molecule of CoA is released. इसमें कहना क्या चाह रहा है, होता क्या है आखिर ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, तो मैं थोड़े रिवीजन करवा देता हूँ। जैसा कि हम लोगों ने अपनी लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि ग्लाइकोलाइसिस प्रोसेस होता है जो कि ग्लूकोज जिसमें टूटता है, तो ग्लूकोज टूटता है तो उसको ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं। तो जब एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का टूटता है वेरियस स्टेप में, एक सीरीज चलता है स्टेप का, और उसमें ढेर सारे एंजाइम का यूज़ होता है, एडीपी का यूज़ होता है, एटीपी का यूज़ होता है, तो वो क्या बनाता है, दो मॉलिक्यूल बनाता है पायरुविक एसिड का। ये जब दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड का बन जाता है तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में इसका रिएक्शन चलता है और रिएक्शन होके फिर ये वहाँ क्या बनाएगा, वहाँ बनाएगा एसिटाइल सी ओ ए। ठीक है, जब एसिटाइल सी ओ ए बन जाएगा तो फिर उसका अलग ही रिएक्शन चलेगा जो होगा ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। तो इसमें उसी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो टीसीए साइकिल स्टार्ट होता कब है, जब एसिटाइल सी ओ ए बन गया तो उस समय एसिटाइल ग्रुप जो है वो ऑक्सालो एसिटिक एसिड जो है उसके साथ वो जुड़ जाएगा, उसके साथ उसका कंडेंसेशन हो जाएगा और फिर उसमें वाटर भी जुटेगा। ठीक है, तो acetyl C O A plus oxalo acetic plus water, और वो तीनों मिलके क्या बनाएंगे, साइट्रिक एसिड। और इस रिएक्शन को जो बढ़ाएगा, जो कैटेलाइज करेगा, वो एंजाइम है साइट्रेट सिंथेज, और एक सी ओ ए का मॉलिक्यूल भी, ठीक है, वो रिलीज होता है। तो हम लोग समझ गए ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड में किस साइकिल में क्या होता है। एसिटाइल सी ओ ए जो अभी तक बना है वो जाके ऑक्सालो एसिटिक एसिड के साथ कंडेंसेशन करेगा, जुड़ जाएगा, वाटर भी आएगा और तीनों मिलके साइट्रिक एसिड बनाते हैं। और जो एंजाइम यूज होता है वो होता है साइट्रेट सिंथेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, Citrate is then isomerized to isocitrate. It is followed by two successive steps of decarboxylation leading to the formation of alpha ketoglutaric acid. इसमें कह रहा है कि साइट्रिक एसिड बन गया, फिर साइट्रेट जो बना, जो साइट्रिक एसिड ही है, वो आइसोमराइज हो जाएगा, मीन्स उसका कॉपी बनेगा। तो साइट्रेट आइसोमराइज होके बन जाएगा आइसोसाइट्रेट, ठीक है। तो साइट्रेट जो आइसोसाइट्रेट हो रहा है, फिर उसके बाद दो सक्सेसिव स्टेप चलेंगे डीकार्बोक्सिलेशन के। कितने स्टेप? दो सक्सेसिव स्टेप चलेंगे डीकार्बोक्सिलेशन के। और फिर क्या बनेगा? साइट्रेट से आइसोसाइट्रेट बना, फिर जाके बनेगा अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं आगे क्या बना। जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन में लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, जिस रिएक्शन के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं वो बेसिकली ये है, लेफ्ट साइड में जो आप लोग देख रहे हैं ये वाला, जिसमें देखा कि पायरुवेट बना, कहाँ बना? तो ये बना साइटोप्लाज्म में। और अगर तक अभी तक आप लोगों ने मेरी वीडियो को नहीं देखा है तो आप लोग मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, उसमें मैंने अच्छे से समझाया हुआ है कि ग्लाइकोलाइसिस होता क्या है, कैसे होता है और कहाँ होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग जाके देख सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं। मैंने उसमें NCERT की लाइन बाय लाइन बताया, सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन में देख सकते हैं, पायरुवेट एसिटाइल CoA बना, जिसमें NAD घुसा और NADH2 बन के निकला, CoA आया और CO2 भी निकल गया। तो CO2 कहाँ से रिलीज हुआ? जब पायरुविक एसिड एसिटाइल CoA बनेगा तो उसमें CO2 और NADH2 निकलेगा, ठीक है। <coughs> फिर उसके बाद एसिटाइल CoA के बाद अभी हम लोगों ने पढ़ा क्या बना, तो एसिटाइल CoA जब ऑक्सालो एसिटिक था, ये रहा एसिटाइल और ये ऑक्सालो एसिटिक, तब जब acetyl CoA oxalo acetic acid के साथ मिलेगा तो क्या बनाएगा? साइट्रिक एसिड, ठीक है। फिर साइट्रिक एसिड का अभी पढ़ा हम लोगों ने कि उसका क्या हो जाता है, वो आइसोमराइज्ड हो जाता है। तो जब साइट्रिक एसिड आइसोमराइज्ड हो जाएगा तो क्या बनाएगा? आइसोसाइट्रेट। फिर उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड में। यहाँ पे देखिएगा आप, जब citric acid alpha ketoglutaric acid में कन्वर्ट हो रहा है तो देखिए एक CO2 का एक मॉलिक्यूल रिलीज हो रहा है, NAD जा रहा है, वो रिड्यूस होके क्या बन जा रहा है? NADH2। ये याद रखिएगा कि जब साइट्रिक एसिड से अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड में कन्वर्ट होता है तो क्या क्या मॉलिक्यूल चेंजेस होते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए सिक्स कार्बन है, इससे एक कार्बन निकल गया तो यहाँ कितना? फाइव कार्बन हो गया, ठीक है। अब जब अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड आगे किस में कन्वर्ट हो जाएगा? वो सक्निक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, उसमें भी एक मॉलिक्यूल CO2 का निकल जाएगा, तो जिस वजह से ये फोर कार्बन हो जाएगा। फिर इसमें भी NAD जाएगा, रिड्यूस होकर NADH2 बनेगा, GTP जाएगा और रिड्यूस होकर GTP बनेगा। GTP का फुल फॉर्म क्या होता है? GTP का फुल फॉर्म आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा।
ठीक है। फिर सक्निक एसिड वापस से मैलिक एसिड बनता है। देखिए सक्निक एसिड में मैलिक एसिड बन गया, इसमें कोई कार्बन नहीं निकलता, कोई कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकला, इसलिए ये फोर कार्बन है, यहाँ भी फोर कार्बन। यहाँ एफ ए डी गया, रिड्यूस होके F A D H two बना। फिर मैलिक एसिड से ऑक्सालो एसिटिक एसिड बना, जिसमें कि एन ए डी गया, रिड्यूस होकर N H two S two बना। फिर ऑक्सालो एसिटिक जाके एसिटाइल सी ओ से मिला, फिर साइट्रिक एसिड बना, और इस तरह से साइकिल कंटिन्यू चलते रहता है, ठीक है। और अपने स्क्रीन के जो राइट साइड में देख रहे हैं, यही जो मैंने रिएक्शन समझाया, बेसिकली यही लाइन बाय लाइन लिखा हुआ है। चलिए एक बार पढ़ लेते हैं। तो ऊपर कुछ मिस तो नहीं किया था हम लोगों ने ना। अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड बना, फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा सक्नाइल सी ओ ए बना जो सक्निक एसिड है। आगे देखते क्या बना। In the remaining steps of citric acid cycle, succinyl C O A is oxidized to oxaloacetic acid, allowing cycle to continue. During the conversion of succinyl C O A to succinic acid, a molecule of G T P is synthesized. अभी देख रहे हैं हम लोग डायग्राम में, जब सक्नाइल सी ओ ए बना अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड के बाद फिर सक्निक एसिड बना, तो उसमें देख रहे हैं कि जी टी पी जाके घुस रहा है और क्या बन रहा है, जी टी पी, ठीक है, जी टी पी जा रहा है, जी टी पी बन रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। This is a substrate level phosphorylation. In coupled reaction, G T P is converted to G D P with the simultaneous synthesis of A T P from A D P. Also, there are 3 points in the cycle where N A D is reduced to N A D H two and 1 point where F A D reduced to F A D H two. तो हम लोगों ने रिएक्शन में देखा कि तीन पॉइंट कौन कौन से हैं जहां N A D, N A D H two बना और F A D, F A D H two बना। एक, दो, तीन, ये बन गया एन ए डी से N A D H two बन गया तीन, और ये एक जो एफ ए डी से F A D H two बना। कहाँ बना है, कब कन्वर्ट होने बना है, ये आप लोगों को याद रखना है क्योंकि इस पर क्वेश्चन बन सकता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो मेरा काम तो पढ़ाना है, मैं पढ़ा दूंगा, लेकिन आप लोगों का काम है याद करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। The continued oxidation of acetyl C O A via the T C A cycle requires the continued replenishment of oxaloacetic acid, the first member of this cycle. In addition, it also requires regeneration of N A D and F A D from the N A D H two and F A D H two respectively. The summary equation for this phase of respiration may be written as follow. इसमें यही कह रहा है कि कंटिन्यू अगर साइकिल चलाना है तो कंटिन्यू ऑक्सालो एसिटिक चाहिए। ऑक्सालो एसिटिक चाहिए तो आप कैसे बना ये हम लोगों ने देख लिया। और इसमें कंटिन्यू एन ए डी चाहिए और एफ ए डी चाहिए ताकि एन ए डी एच टू बने और F A D H two बने। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये रिएक्शन लिखा हुआ है, ये फॉर्मूला है जो कि ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल का, किसका है ये, टी सी ए, ठीक है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल का ये रिएक्शन है।
पायरुविक एसिड आया, फोर एन ए डी प्लस, फिर एफ ए डी प्लस, फिर टू एच टू ओ प्लस, फिर A D P plus inorganic phosphate, mitochondrial matrix. क्या बनाया, तीन कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल रिलीज किया, फोर मॉलिक्यूल बनाया एन ए डी एच का, हाइड्रोजन का फोर मॉलिक्यूल बनाया, फिर एफ ए डी एच टू का बनाया और फिर ए टी पी बनाया, ठीक है। ये जो ए टी पी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट ये दोनों जब जुटेगा ना तो बनाएगा ए टी पी। और जब हम लोग को, जैसे अभी हम लोग, मैं बोल रहा हूँ, आप लोग सुन रहे हो, एनर्जी का यूज़ हो रहा है, तो ये ए टी पी जो है ना ये टूट जा रहा है ए डी पी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। We have till now seen that glucose has been broken down to release carbon dioxide and 8 molecules of N A D H two, 2 of F A D H two have been synthesized beside just 2 molecules of A T P in T C A cycle. You may be wondering why we have been discussing respiration at all. Neither oxygen has come into picture nor the promised large number of A T P has yet synthesized. Also, what is the role of N A D H two and F A D H two that is synthesized? Let us now understand the role of oxygen in respiration and A T P synthesis. इसमें क्या कहना चाह रहा है? इसमें कहना ये चाह रहा है कि अभी तक हम लोगों ने देखा कि जब ग्लूकोज टूटा तो उससे कार्बन मॉलिक्यूल निकला, मानी कार्बन डाइऑक्साइड निकला, एन ए डी एच टू का आठ मॉलिक्यूल निकला, एफ ए डी एच टू का आठ मॉलिक्यूल निकला, वो सब सिंथेसाइज्ड हुए, फिर दो मॉलिक्यूल ए टी पी का बना, ठीक है। तो ये सब तो देखा, लेकिन अभी हम लोगों ने चैप्टर के शुरुआत में पढ़ा था कि रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन का जरूरत है। जो प्लांट रात में ऑक्सीजन लेता है, कहता है ना कि प्लांट के सामने किसी भी पेड़ के पास रात में नहीं सोना चाहिए, वो उल्टा हो जाता है उसका प्रोसेस, ऑक्सीजन लेने लगेगा और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने लगता, उल्टा होने लगता। तो बेसिकली अभी तक हम लोग देखा नहीं कि ऑक्सीजन कहाँ यूज हुआ रेस्पिरेशन। तो इसमें यह कह रहा है कि अभी जो ऑक्सीजन यूज़ होगा और एटीपी जो आएगा वो अभी हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ जो तरीके से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर सच में आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा, और कुछ खराबी है तो वो भी लिखिएगा ताकि मैं इम्प्रूव करूँ। और प्लीज़ मेरी ये रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि मेरे चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इससे एक बेनिफिट ये होगा कि सब्सक्रिप्शन में चला जाएगा आपका मेरा चैनल, और कोई भी वीडियो ढूंढना है तो उसको आपको सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, तुरंत मिल जाएगा। ऐसे आप लोग सर्च भी कर सकते हैं bio-UNIVERSE ओनली biology लिख के, लेकिन अगर डायरेक्ट सब्सक्रिप्शन में आ जाएगा तो ज़रूरत नहीं है सर्च करने की। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब अगला टॉपिक हम लोग का electron transport system and oxidative phosphorylation. अब ये क्या होता है, <coughs> जैसा कि हम लोग फोटोसिंथेसिस में भी पढ़ा था, वहाँ भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम चल रहा था। और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या था, बेसिकली जब हाइड्रोजन टूटता है, जब वाटर मॉलिक्यूल टूटेगा, ग्लूकोज टूटेगा, तो उसमें इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होंगे ना, तो उसी को इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में हम लोग को पढ़ना है, जिसमें कि इलेक्ट्रॉन कैरियर भी हम लोग को पढ़ना है। चलिए, the following step in the respiratory process are to release and utilize the energy stored in the NADH2 and FADH2. This is accomplished when they are oxidized through the electron transport system and the electron are passed on to oxygen, resulting in the formation of H2O. <coughs> Sorry, इसमें ये कहना चाह रहा है, अब जो आगे का प्रोसेस चलेगा ना, उसमें बेसिकली क्या चलेगा, तो जो NADH2 और FADH2 बना, अब उससे जो एनर्जी मिलेगा उसका यूटिलाइजेशन होगा, ठीक है। उसको जो भी एनर्जी निकला NADH2 FADH2, अब उसका यूटिलाइजेशन होगा। फिर उसमें क्या होगा, वो द-, उन दोनों को NADH2 और FADH2 को ऑक्सीडाइज्ड किया जाएगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में। फिर उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो ऑक्सीजन में ट्रांसफ़र किए जाएंगे ताकि जाके H2O बन सके। It means कि यहाँ पे ग्लूकोज टूटेगा तो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल जो है वो जाके ऑक्सीजन के साथ जुटेगा और ऑक्सी H2O बनेगा। अब कैसे बनेगा ये अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> Sorry, The metabolic pathway through which electron passes from one carrier to another is called the electron transport system. It is present in the inner mitochondrial membrane. ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या होता है ये समझना जरूरी है, और कहाँ होता है ये भी जरूरी है। देखिए, जो पाथवे, जो मेटाबॉलिक पाथवे है या प्रोसेस है जिससे कि इलेक्ट्रॉन एक कैरियर से दूसरे कैरियर में ट्रांसफ़र हो रहा है, उसको क्या कहेंगे, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। नाम से ही पता चला इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हो रहा है तो इसलिए इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, ठीक। और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा कहाँ, तो माइटोकॉन्ड्रिया का हम लोग जानते हैं डबल मेम्ब्रेन का होता है, आउटर मेम्ब्रेन इनर मेम्ब्रेन। तो उसका जो इनर मेम्ब्रेन है माइटोकॉन्ड्रिया का, वहाँ पे होगा ETS, electron transport system. चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> सुबह सुबह ना गले में बहुत खराश हो जाता है। Electrons from NADH produced in the in the mitochondrial matrix during citric acid cycle are oxidized by an NADH dehydrogenase complex 1 and electrons are then transferred to ubiquinone located within the inner membrane.
इसमें यह कह रहा है कि जो एन बना टीसीए साइकिल में, ठीक है, तो एन और एफ ए डी एच टू इस सब जो बना टीसीए साइकिल में, अब उससे इलेक्ट्रॉन जो है वो प्रोड्यूस किया जाएगा। उसे इलेक्ट्रॉन क्या ट्रांसफ़र माने कि किया जाए, जो उस एन जो बना उसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होगा कहाँ, तो अभी पढ़ा इनर मेम्ब्रेन में, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। तो इनर मेम्ब्रेन में उसको ऑक्सीडाइज करके एन ए डी एच डीहाइड्रोजिनेज, ये एंजाइम है, तो N A D H dehydrogenase enzyme आया और एन ए डी एच से वो इलेक्ट्रॉन लेके किसको दे दिया, यूबीक्यूनॉन में, ठीक है। और यूबीक्यूनॉन कहाँ है, माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन में, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में टीसीए साइकिल चला, वहाँ एन ए डी एच बना, फिर N A D H dehydrogenase enzyme आया और वो इलेक्ट्रॉन लिया N A D H two से और लेके कहाँ दे दिया किसको, यूबीक्यूनॉन में। और यूबीक्यूनॉन कहाँ है, इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। Ubiquinone also receives reducing equivalent via F A D H two complex two that is generated during oxidation of succinate in the citric acid cycle. The reduced ubiquinone, ubiquinol is then oxidized with the transfer of electron to cytochrome C via cytochrome B C one complex. ठीक है, अब आगे क्या होता है, यूबीक्यूनॉन इलेक्ट्रॉन ले लिया, फिर उसके बाद यूबीक्यूनॉन में जो हो रहा है उसमें वो रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट भी उसको मिलेगा। कैसे मिलेगा, तो एन ए डी एच के साथ F A D H two भी बना था, एफ ए डी एच टू के साथ उसको रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट मिल गया यूबीक्यूनॉन को। फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद यूबीक्यूनॉन जो है वो रिड्यूस्ड हो गया, ठीक है। और F A D H two कहाँ बना था, तो F A D H two citric acid में जब सक्सीनेट मैलिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा था उस समय वो बना था एफ ए डी एच टू, ठीक है। तो वहाँ पे यूबीक्यूनॉल रिड्यूस्ड हो गया तो वो क्या बन गया, यूबीक्यूनॉल। फिर उसके बाद यूबीक्यूनॉल जो यूबीक्यूनॉन है जो एन ए डी एच टू और F A D H two का इलेक्ट्रॉन ले रहा है, फिर वो जाके ऑक्सीडाइज्ड हो जाता है। कब होगा, जब साइटोक्रोम बी सी वन से ये सब जितने भी बोल रहे हैं ना ये सब इलेक्ट्रॉन कैरियर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जब साइटोक्रोम बी सी वन से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होगा साइटोक्रोम सी में, तो जब ये ट्रांसफ़र हो रहा है तो उसके बाद यूबीक्यूनॉन जो रिड्यूस्ड हुआ था वो ऑक्सीडाइज्ड हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Cytochrome C is a small protein attached to the outer surface of the inner membrane and act as a mobile carrier for transfer of electrons between complex 3 and 4. इसमें यह कह रहा है कि साइटोक्रोम सी है क्या, तो बेसिकली साइटोक्रोम सी तो हम लोग जानते हैं इलेक्ट्रॉन कैरियर है जो कि प्रोटीन का बना हुआ है, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन के आउटर साइड में रहेगा, मीन्स इनर मेम्ब्रेन लेकिन बाहरी साइड में रहेगा। और ये क्या करेगा, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होगा कॉम्प्लेक्स थ्री और फोर में उसको फैसिलिटेट करेगा, मीन्स उसमें हेल्प करेगा, इलेक्ट्रॉन को थ्री से फोर तक ले जाएगा, ठीक है।
Complex 4 refers to cytochrome C oxidase complex containing cytochrome A and A3 and 2 copper center. अब कॉम्प्लेक्स 4 क्या है? तो कॉम्प्लेक्स 4 बेसिकली साइटोक्रोम सी है, जो कि साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं। तो कॉम्प्लेक्स 4 में क्या आता है? साइटोक्रोम ए आएगा, ए थ्री आएगा और 2 कॉपर सेंटर भी आएगा, ठीक है। When the electron passes from one carrier to another via complex 1 to 4 in the electron transport chain, they are coupled to ATP synthase complex 5 for the production of ATP from ADP and inorganic phosphate. The number of ATP molecules synthesized depend on the nature of the electron donor. इसमें यह कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हो रहा है, कैसे हो रहा है ये देख लिया हम लोग। अब जब इलेक्ट्रॉन पास करेगा कॉम्प्लेक्स 1 से कॉम्प्लेक्स 4 में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में, तो उसके बाद क्या होगा, वो वहाँ पे एक एंजाइम उसके साथ मिल जाएगा, वो हो जाएगा एटीपी सिंथेज। एटीपी सिंथेज क्या करेगा, तो वो एटीपी बनाएगा, किससे, तो एडीपी से और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन जा रहा है कॉम्प्लेक्स 1 से 4 में, वहाँ एटीपी सिंथेज एंजाइम आ गया, अब वहाँ एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट गया, और उन दोनों के से मिलके क्या बना दिया, एटीपी, ठीक है। और एटीपी कितना बनेगा वो डिपेंड करता है कि इलेक्ट्रॉन डोनर का नेचर कैसा है। आगे बढ़ते हैं। Oxidation of one molecule of NADH give rise to 3 molecules of ATP, while that of one molecule of FADH2 produce 2 molecules of ATP. इसमें कह रहा है कि अभी हम लोगों ने पढ़ा कि इस सब का ऑक्सीडेशन होगा, तो जब NADH का ऑक्सीजन एक मॉलिक्यूल जब, ठीक है, NADH का जब एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन होता है तो 3 मॉलिक्यूल एटीपी का बनता है, ठीक है। फिर जब आपका FADH2 का एक मॉलिक्यूल रिड्यूस्ड होता है, मीन्स ऑक्सीडाइज्ड होता है, तो कितना एटीपी बनेगा, 2, ठीक है। तो एक NADH से 3 मॉलिक्यूल बना एटीपी का और एक FADH से 2 मॉलिक्यूल बना एटीपी का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Although the aerobic process of respiration takes place only in the presence of oxygen, the role of oxygen is limited to the terminal stage of the process. Yet the presence of oxygen is vital since it derives the whole process by removing hydrogen from the system. Oxygen acts as the final hydrogen acceptor. इसमें यह कह रहा है कि जो एरोबिक प्रोसेस है रेस्पिरेशन का, तो एरोबिक रेस्पिरेशन हम लोग जानते हैं जहाँ ऑक्सीजन होगा वहीं पर होगा, और जब ऑक्सीजन होगा तभी होगा, नहीं तो नहीं होगा एरोबिक रेस्पिरेशन। तो जो रोल है ऑक्सीजन का वो टर्मिनल स्टेज जो है ना प्रोसेस का, वहीं तक लिमिटेड होता है। देखिए ऑक्सीजन ज़रूरी है रेस्पिरेशन के, लेकिन बेसिकली ऑक्सीजन यहाँ रोल क्या कर रहा है, तो ऑक्सीजन का रोल है हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्टर। तो हाइड्रोजन, ऑक्सीजन क्या करेगा, हाइड्रोजन के साथ मिल के एच टू ओ बनाएगा और फिर उसको जो प्रोसेस चलता है उसे रिमूव कर देगा। तो हाइड्रोजन को रिमूव करने का काम कौन कर रहा है, ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन का रोल पता चल गया रेस्पिरेशन में।
हम लोग भी क्यों सांस लेते हैं, जो हम लोग रेस्पिरेशन चलता है बॉडी में, प्लांट क्यों लेता है, तो उसका बेसिकली यही रोल है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को हटाना स्टेप से, ठीक है। Unlike photophosphorylation, where it is the light energy that is utilized for the production of proton gradient required for the phosphorylation, in respiration it is the energy of oxidation reduction utilized for the same process. It is for this reason that the process is called oxidative phosphorylation. अब आता है कि जैसे कि हम लोगों ने ये पढ़ा, जो अभी रिएक्शन पढ़ा, इसको क्या कहते हैं, oxidativephosphorylation भी कहते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम देख लिया कैसे कैसे ट्रांसपोर्ट होता है। इस जो ओवरऑल प्रोसेस इसको बोलेंगे हम लोग oxidativephosphorylation. तो फोटोसिंथेसिस में हम लोगों ने पढ़ा था फोटोफॉस्फोरिलेशन, वहाँ फोटो इसलिए आता क्योंकि वहाँ लाइट एनर्जी का यूज हो रहा था फॉस्फोरिलेशन प्रोसेस के लिए। मीन्स फॉस्फोरिलेशन मैंने हो गया जो हम लोग एनर्जी बना रहे हैं, जो एटीपी ये सब बना रहे हैं, तो वहाँ लाइट का यूज हुआ तो हो गया फोटोफॉस्फोरिलेशन। लेकिन सेल में माइटोकॉन्ड्रिया में वहाँ लाइट नहीं है, वहाँ पे यूज़ क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन प्रोसेस का, इसीलिए इसको कहा गया oxidativephosphorylation, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। You have already studied about the mechanism of membrane linked ATP synthesis as explained by chemiosmotic hypothesis in the earlier chapter. देखिए अब क्या है कि मैंने जो फोटोसिंथेसिस पे जो वीडियो बनाया है ना, उसमें आप लोगों को केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस मिल जाएगा, बहुत अच्छे से मैंने लाइन बाय लाइन समझाया हुआ है। तो अगर ये लाइन यहाँ पे आप लोगों को कन्फ्यूजन करे कि केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस क्या है, तो आप लोग जाके वहाँ समझ सकते हैं अच्छे से। फिर उसके बाद यहाँ से देखिएगा तो आप लोग को समझ आएगा, अरे अच्छा केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस ये होता है, ठीक है। As mentioned earlier, the energy released during electron transport system is utilized in synthesizing ATP with the help of ATP synthase complex 5. This complex consists of two major components F1 and FO. इसमें यह कह रहा है कि केमियोस्मोटिक हाइपोथेसिस में जैसा पढ़े थे हम लोगों ने, थोड़ा सा लिखा हुआ है यहाँ पे कि जो एनर्जी यूटिलाइज हुआ इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में, जो एनर्जी रिलीज हुआ, देखा हम लोगों ने को क्या क्या एनर्जी रिलीज हुआ, तो जो एनर्जी रिलीज हुआ वो किस लिए हुआ, उसका यूज किया गया एटीपी बनाने में, और किसका और किसके हेल्प से, तो एटीपी सिंथेज, एटीपी सिंथेज एंजाइम है। देखिए कहीं भी कुछ भी बनना है, जैसे N A D, N A D H two में कन्वर्ट हो रहा है, F A D, F A D H two, सब जगह एंजाइम है, बिना एंजाइम के प्रोसेस चलेगा ही नहीं, ये ध्यान रखिएगा। तो वहाँ जो एनर्जी रिलीज हुआ उससे एटीपी बना, उसमें कौन सा एंजाइम था, एटीपी सिंथेज। चलिए, और एटीपी सिंथेज जो होता है उसके दो कंपोनेंट होते हैं, एफ वन और एफ नॉट। ये देखिए आप लोग डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे एफ नॉट दिख रहा है आप लोग को, यहाँ एफ वन दिख रहा है। यहाँ देखिए एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जा रहा है, और ये क्या बना रहा है, एटीपी। ये मैट्रिक्स है माइटोकॉन्ड्रिया का, ये इनर मेम्ब्रेन है, और इनर मेम्ब्रेन का ये आउटर साइड है। दो हाइड्रोजन गया और एटीपी बनाया, ठीक है।
The F1 headpiece is a peripheral membrane protein complex and contains the site for ATP synthesis of ATP from ADP and inorganic phosphate. F0 is an integral membrane protein complex that forms the channel through which protons across the inner membrane. And the passage of protons through the channel is coupled to catalytic site of the F1 component for the production of ATP. For each ATP produced, 4 hydrogen passes through F0 from intermembrane space to the matrix down the electrochemical protogradient. मैं बोल रहा है कि एटीपी तो बना, अब एटीपी कैसे बना है ये भी समझा रहा है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। आप लोग अपने डायग्राम में देख सकते हैं एफ नॉट और एफ वन। तो एफ वन क्या है? एफ वन बेसिकली आपका पेरिफेरल मेम्ब्रेन प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है, क्योंकि जितना भी कंपोनेंट बना होता है ना एंजाइम का सब प्रोटीन होता है, एंजाइम खुद एक प्रोटीन, इसलिए यह ध्यान रखिएगा कि मैक्सिमम जगह में देखिए प्रोटीन लिखा हुआ है, ठीक है। तो एटीपी सिंथेस का दो component F naught F one. F one क्या है? वो, वो साइट है एफ वन जहाँ से एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट मिल रहा है और एटीपी बना रहा है, ठीक है। एफ नॉट कौन सा साइट है? एफ नॉट वो साइट है जहाँ पे जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल पास कर रहा है इनर मेम्ब्रेन से मैट्रिक्स में और जाके एफ वन के पास जा रहा है और एटीपी बनने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। तो एफ नॉट एक कह सकते हैं इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है जो कि एक चैनल प्रोवाइड कर रहा है जिससे कि प्रोटॉन जो है, जैसे हाइड्रोजन का जो प्रोटॉन है वो इनर मेम्ब्रेन तक पहुंच रहा है, मीन्स चैनल एक रास्ता प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो एफ नॉट से होते हुए फोर हाइड्रोजन मॉलिक्यूल चाहिए, क्योंकि अगर एक सेट एटीपी बनाना है तो एक एटीपी बनाने के लिए फोर हाइड्रोजन चाहिए, ठीक है। तो एफ नॉट से फोर हाइड्रोजन मॉलिक्यूल होके पास होगा, वो एफ वन के पास जाएगा एफ नॉट से होते हुए, हाँ, फिर जाके एटीपी बनाने में हेल्प करेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट, तो इसमें देखते हैं क्या होता है। It is possible to make a calculation of the net gain of ATP for every glucose molecule oxidized, but in reality this can remain only a theoretical exercise. This calculation can be made only on certain assumption that. अब इसमें यह कह रहा है कि आप जितना प्रोसेस तो हम लोग ने पढ़ लिया के करके, glycolysis, aerobic respiration, TCA cycle, Krebs cycle, सब कुछ हम लोगों ने पढ़ लिया। अब बेसिकली हम लोग को पढ़ना है, समझना है कि इसमें एटीपी कितना बना, टोटल जो प्रोसेस चला उसमें टोटल एटीपी कितना बना, तो वो देखना है हम लोगों को। पहला पॉइंट देखते हैं हम लोग। There is a sequential orderly pathway functioning with one substrate forming the next and with glycolysis, TCA cycle and ETS pathway following one after another. हम लोगों ने देखा पहले ग्लाइकोलाइसिस चला, फिर टीसीए साइकिल चला और फिर उसके बाद ईटीएस भी चला, ठीक है।
इसमें से आप लोग बताइएगा ईएमपी पाथवे किसको कहा जाता है और krebs cycle. जो लोग मेरी वीडियो देखे हुए हैं इससे पहले वाली वो इजीली बता देंगे krebs cycle किसको कहा जाता है और टी ये आपका ईएमपी पाथवे। और ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो तीनों प्रोसेस चला, आगे देखते हैं। The NADH synthesized in glycolysis is transferred into the mitochondria and undergoes oxidativephosphorylation. ये भी देखा हम लोगों ने कि ग्लाइकोलाइसिस में जो एनएडीएच बना वो माइटोकॉन्ड्रिया में भेज दिया गया, वहाँ oxidativephosphorylation हुआ उसका, उससे तीन मॉलिक्यूल निकले एटीपी के। None of the intermediates in the pathway are utilized to synthesis any other compound. और कोई भी इंटरमीडिएट का यूज़ नहीं किया गया पाथवे में कोई अदर कंपाउंड बनाने के लिए। इसमें क्या यूज किया गया, सिर्फ एटीपी बनाने के लिए। Only glucose is being respired, no other alternative substrate are entering in the pathway at any of the intermediary stage. तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया था कि जो प्लांट में जब रेस्पिरेशन चलेगा तो उसमें सिर्फ ग्लूकोज ही यूज होता है। कुछ ऐसे प्लांट हैं जिसमें प्रोटीन फैट का भी रेस्पिरेशन होता है, लेकिन मैक्सिमम केस में प्लांट में क्या होगा, ग्लूकोज का, ठीक है। But this kind of assumption are not really valid in a living system. All pathways work simultaneously and do not take place one after another. Substrates enter the pathway and are withdrawn from it as and when necessary. ATP is utilized as and when needed. Enzymatic rates are controlled by the multiple means. Yet it is useful to do this exercise to appreciate the beauty and efficiency of the living system in extraction and storing energy. Hence, there can be a net gain of 38 ATP molecule during aerobic respiration of one molecule of glucose. इसमें यह कह रहा है कि ज़रूरी नहीं कि जो हम लोगों ने साइकिल पढ़ा वो एक के बाद एक हो, क्योंकि खाना हम लोग खाते रहते हैं या प्लांट भी लेते हैं तो प्रोसेस चलते रहता है, कंटिन्यू चलते रहता है, ठीक है। जैसा रिक्वायरमेंट रहेगा वैसा प्रोसेस चलेगा। लेकिन हाँ, ये चाहिए कि पहले ग्लाइकोलाइसिस होगा तभी टीसीए होगा तभी ईटीएस होगा, ये नहीं होगा कि डायरेक्ट ईटीएस ही शुरू कर दे, नहीं। तो कुछ मॉलिक्यूल जैसे कि बचे हुए हैं जिनका एसिटाइल सीओए बना लेकिन उनका टीसीए ईटीएस में नहीं गए हैं, या एसिटाइल सीओए जो कि टीसीए साइकिल में नहीं गए हैं, तो उनका अगर ज़रूरत पड़ेगा तो डायरेक्ट टीसीए शुरू कर दिया जाएगा, ठीक है। यही कहना चाह रहा है। तो टोटल यही कहा गया कि जब एरोबिक रेस्पिरेशन होगा तो जो एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का टूटेगा तो उसमें टोटल कितने 38 एटीपी बनेंगे, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now let us compare fermentation and aerobic respiration. अब इसमें देखना है कि जैसा कि हम लोगों ने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस किया कि फर्मेंटेशन क्या होता है, कब होता है और कहाँ होता है। अब एरोबिक रेस्पिरेशन भी हम लोगों ने देख लिया था, तो अब हम लोग देखेंगे कि दोनों में कंपेयर करके कितना एटीपी बनता है, क्या बनेगा, ठीक है।
Fermentation accounts for only a partial breakdown of glucose, whereas in aerobic respiration it is completely degraded to carbon dioxide and H2O. In fermentation, there is a net gain of only 2 molecule of ATP for each molecule of glucose degraded to pyruvic acid, whereas many more molecules of ATP are generated under aerobic respiration. NADH is oxidized to NAD plus rather slowly in fermentation. However, the reaction is very vigorous in case of aerobic respiration. तो जैसा कि हम लोगों ने देखा कि फर्मेंटेशन में जो ग्लूकोज का रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन हुआ, ब्रेक डाउन हुआ, तोड़ा गया, कंप्लीट नहीं टूटा, पार्शियल टूटा था फर्मेंटेशन में, लेकिन एरोबिक रेस्पिरेशन ग्लूकोज कंप्लीट टूट गया। और कंप्लीट टूट के क्या निकला लास्ट में, 38 मॉलिक्यूल एटीपी का और सी ओ टू और एनर्जी एच टू ओ ये सब निकला, ठीक है। फिर फर्मेंटेशन में दो ही मॉलिक्यूल बने एटीपी के, लेकिन हम लोगों ने देखा एरोबिक रेस्पिरेशन में 38 मॉलिक्यूल बने एटीपी के, ठीक। फर्मेंटेशन में जो एन ए डी एच टू जो ऑक्सीडाइज होकर एन ए डी बना था वो स्लोली बना था, लेकिन एरोबिक रेस्पिरेशन में देखा कि एन ए डी एच टू जो एन ए डी बन रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, वो तेज़ी से हो रहा है, ठीक है। और आप लोगों को अगर नहीं पता है कि फर्मेंटेशन क्या होता है तो मैं बता दूं, दो तरह का फर्मेंटेशन होता है, अल्कोहलिक और लैक्टिक एसिड। और ये क्या होता है, ये इसको जानने के लिए आप लोगों को मेरी वीडियो देखनी होगी, क्योंकि मैंने उसमें अच्छे से लाइन बाय लाइन समझा, अभी मैं शॉर्टकट में नहीं समझा सकता, तो आप लोग जाके देख लीजिएगा थोड़ी देर के लिए, आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए अब शुरू करते हैं। हम लोग का अगला टॉपिक है एम्फीबॉलिक पाथवे। ये क्या होता है ये देखते हैं। Glucose is the favoured substrate for respiration. All carbohydrate are usually first converted into glucose before they use for respiration. इसमें यह कह रहा है कि ग्लूकोज जो है रेस्पिरेशन के लिए फेवरेट सबस्ट्रेट है। सबसे ज़्यादा कोई सबस्ट्रेट यूज होता है रेस्पिरेशन में प्लांट में तो कौन सा है, ग्लूकोज, याद रखेंगे। तो जितने तरह के कार्बोहाइड्रेट है ना, galactose, fructose, maltose, sucrose, starch, सबको ग्लूकोज में पहले कन्वर्ट किया जाता है। जब वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएंगे तब वो जाके रेस्पिरेशन के प्रोसेस में एंटर करते हैं, जहाँ ग्लाइकोलाइसिस होता है। और ये हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया है कि उनको ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में कौन कन्वर्ट करता है, एक एंजाइम है। एंजाइम का नाम क्या है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। Other substrate can also be respired as has been mentioned earlier, but then they do not enter the respiratory pathway at the first step. See figure 14.6 to see the points of entry of different substrate in the respiratory pathway. इसमें यह कह रहा है कि अदर सबस्ट्रेट भी होते हैं रेस्पायर्ड, जिससे ग्लूकोज बनता है, लेकिन क्या है कि जैसे फैट हुआ, प्रोटीन गया, वो भी प्लांट में है, तो वो डायरेक्ट रेस्पिरेशन प्रोसेस में नहीं, पहला स्टेप में ग्लाइकोलाइसिस में घुस जाएगा। वो ग्लाइकोलाइसिस तो ग्लूकोज टूट रहा है, वो कैसे जाएगा, उनका भी अलग प्रोसेस चलेगा। लेकिन वो आगे जाके तीनों जो है, ग्लाइकोलाइसिस का टूटना, ग्लूकोज का टूटना, फैट का टूटना, प्रोटीन का टूटना, ये आगे जाके एक प्रोसेस में मिलते हैं। अब वो कहाँ मिलेंगे वो देखेंगे हम लोग।
Fat would need to be broken down into glycerol and fatty acid first. If fatty acid were to be respired, they would first be degraded to acetyl CoA and enter the pathway. Glycerol would enter the pathway after being converted to PGAL. तो अभी हम लोग देखा कि फैट को जब तोड़ेंगे ना तो फैट टूटेगा ग्लिसरॉल और फैटी एसिड को। फिर जब फैटी एसिड को रिस्पायरेशन प्रोसेस में यूज़ करना है तो फैटी एसिड को कन्वर्ट करना होगा एसिटाइल सीओ में। और हम लोगों ने देखा कि एसिटाइल सीओ कहाँ एंटर कर रहा है, टीसीए में। तो ये डायरेक्ट कहाँ चल जाएगा, टीसीए में। और ग्लिसरॉल को कन्वर्ट करना है तो उसको फॉस्फोग्लाइसर एल्डिहाइड में कन्वर्ट करेंगे। अब फॉस्फोग्लाइसर एल्डिहाइड कहाँ है, ये भी आपका ग्लाइकोलाइसिस के एक स्टेप में आता है, तो ये वहाँ चल जाएगा, डायरेक्ट एंटर करेगा, ठीक है। अब आता है protein. The protein would be degraded by proteases and the individual amino acid after deamination depending on their structure would enter the pathway at some stage within the Krebs cycle or even as pyruvate or acetyl CoA. तो इसमें यह कह रहा है कि प्रोटीन भी टूटेगा एमिनो एसिड में, फिर एमिनो एसिड को भी उसका स्ट्रक्चर में तोड़ा जाएगा। जब उसका डीएमिनेशन होगा तो जो एमिनो एसिड जो है वो krebs cycle जो चलता है या फिर पायरुवेट या एसिटाइल सीओए जब उसमें कन्वर्ट होगा तो फिर उसके प्रोसेस में उसको एंटर किया जाएगा, ठीक है। Since respiration involves breakdown of substrate, the respiratory process has traditionally been considered a catabolic process and the respiratory pathway as a catabolic pathway. इसका कहने का मतलब है कि हम लोग जानते हैं कि रेस्पिरेशन में मॉलिक्यूल टूट रहे हैं, इसीलिए रेस्पिरेशन को कैटाबॉलिक प्रोसेस कहा गया और पाथवे को कैटाबॉलिक पाथवे। और फोटोसिंथेसिस जिसमें कि मॉलिक्यूल बनते हैं तो उनको क्या कहेंगे, एनाबॉलिक पाथवे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। But is this understanding correct? We have discussed above at which points in the respiratory pathway different substrate would enter if they were to be respired and used to derive energy. अभी देखा हम लोगों ने कि ग्लूकोज का तो शुरू से चलेगा, लेकिन फैट और प्रोटीन को कहाँ कन्वर्ट करके कहाँ घुसाएगा, फैट को एसिटाइल सीओ में और इसको प्रोटीन को भी आपका एसिटाइल सीओ करके प्रोसेस में एंटर करेगा, पहले से नहीं बीच में एंटर करेगा, ठीक है। What is important to recognize is that it is these very compound that would be withdrawn from the respiratory pathway for the synthesis of the said substrate. Hence, fatty acid would be broken down to acetyl CoA before entering the respiratory pathway when it is used as substrate. But when the organism needs to synthesize fatty acid, acetyl CoA would be withdrawn from the respiratory pathway for it. मैं ये कह रहा है कि जब रेस्पिरेशन करना, जब एनर्जी निकालना ना फैटी एसिड से, उसको एसिटाइल सीओए में कन्वर्ट करके प्रोसेस में घुसा दिया टीसीए में। लेकिन जब बॉडी को फैटी एसिड का जरूरत तब क्या करेगा, तो वापस से एसिटाइल सीओए जो बना उसको फैटी एसिड में कन्वर्ट करेगा और फिर उसको यूज कर लेगा, ठीक है।
Hence, the respiratory pathway comes into the picture both during breakdown and synthesis of fatty acid. Similarly, during breakdown and synthesis of protein too, respiratory intermediates from, form the link. Breaking down processes within the living organism is catabolism and synthesis is anabolism. Because the respiratory pathway is involved in both anabolism and catabolism, it would hence be better to consider the respiratory pathway as an amphibolic pathway rather as an catabolic one. इसमें यह कहना चाह रहा है कि अभी हम लोगों ने देखा कि फैटी एसिड को एसिटाइल सीओ में यूज़ किया, फिर उसको कन्वर्ट करके एनर्जी निकाला। लेकिन अगर बॉडी को फिर से ज़रूरत है प्रोटीन या फैटी एसिड का, तो फिर एसिटाइल सीओ से वो प्रोटीन और फैट बना देगा। तो हम लोगों ने देखा कि इसमें तोड़ भी रहा है और वापस से बना भी रहा है, तो यहाँ एनाबॉलिज्म कैटाबॉलिज्म दोनों चल रहा है। इसलिए कहा जा रहा है कि ये सही नहीं होता है कि अगर हम लोग रेस्पिरेटरी पाथवे को सिर्फ कैटाबॉलिक पाथवे बोले, रियल में रेस्पिरेटरी पाथवे को हम लोग को बोलना चाहिए एम्फीबॉलिक पाथवे। एम्फीबॉलिक पाथवे क्योंकि रेस्पिरेशन में हम लोगों ने देखा कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों चला, तो रेस्पिरेशन को और रेस्पिरेटरी पाथवे को क्या बोलेंगे, एनाबॉल एम्फीबॉलिक पाथवे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए आप लोग अपने स्क्रीन में देख सकते हैं, ये फैट दिख रहा है आप लोगों को, ये टूट के फैटी एसिड ग्लिसरॉल ये सब डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट बना, फिर ग्लाइसरल्डिहाइड बन गया। ये कार्बोहाइड्रेट का तो हम लोगों ने पढ़ ही लिया था कि वो सिंपल ग्लूकोज बने, फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, फिर फ्रूटो वन सिक्स फॉस्फेट, फिर उसके बाद ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनेगा, फिर प्रोटीन भी देखिए टूट रहा है अमीनो एसिड से, फिर पायरुविक एसिड बना, प्रोटीन अमीनो एसिड से डायरेक्ट जाके पायरुविक एसिड बना। और यहाँ भी यहाँ फैटी एसिड डायरेक्ट कन्वर्ट होके पायरुविक एसिटाइल सीओ बना, तो प्रोटीन बना पायरुविक एसिड, उसके बाद एसिटाइल सीओ बन के प्रोसेस में क्या krebs cycle में, जिसको टीसी साइकिल भी बोलेंगे, और fatty acid direct acetyl C O A बन जाएगा और फिर यहाँ से ये यहाँ एंटर कर जाएगा। ठीक है, तो तीनों आके कहाँ मिलेंगे, तीनों आके जब एसिटाइल सी ओ ए बनेंगे उस जगह आके तीनों मिलेंगे। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कहाँ, krebs cycle में। चलिए अब आता है अगला टॉपिक हम लोग का रेस्पिरेटरी कोशेंट। इसमें अब हम लोग को देखना है कि रेस्पिरेशन क्वेश्चन में देखना है कि माने कि कितना ऑक्सीजन हम लोग ले रहे हैं, कितना छोड़ है, ये सब का फॉर्मूला और कुछ नहीं है। लेकिन एग्जाम पर्सपेक्टिव क्वेश्चन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोगों को ये समझना है। Let us now look at another aspect of respiration. As you know, during aerobic respiration, oxygen is consumed and CO2 is released. The ratio of the volume of CO2 evolved to the volume of oxygen consumed in the respiration is called respiratory quotient और respiratory ratio. तो respiratory quotient क्या है? बेसिकली रेस्पिरेटरी कोशेंट का मतलब है कितना वॉल्यूम हम लोगों ने CO2 का छोड़ा, और ये हम लोग भी बोल सकते हैं या प्लांट, तो कितना वॉल्यूम प्लांट CO2 का छोड़ा और कितना ऑक्सीजन का वो इवॉल्व किया। ठीक है, तो माने कि कंज्यूम किया, ठीक है। तो कि ऑक्सीजन का कितना वॉल्यूम कंज्यूम किया और कार्बन डाइऑक्साइड का कितना वॉल्यूम वो रिलीज किया, तो इसका जो रेशियो होता है उसी को कहते हैं रेस्पिरेटरी कोशेंट। इसका फॉर्मूला क्या है? Respiratory quotient equal to volume of CO2 evolved by volume of oxygen consumed. The respiratory quotient depends upon the type of respiratory substrate using used during respiration. Means इसमें कह रहा है कि जैसा सबस्ट्रेट यूज करेंगे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, तो वैसा रेस्पिरेटरी कोशेंट रहेगा। तो जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है तो कार्बोहाइड्रेट में रेस्पिरेटरी कोशेंट जो है वन हो जाएगा। क्यों वन होगा देखते हैं। Because equal amounts of CO two and oxygen are evolve and consumed, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट जब होगा तो रेस्पिरेटरी कोशेंट वन होगा, क्योंकि इसमें सेम अमाउंट का कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है और ऑक्सीजन यूज हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं आगे फैट में। फैट में जो होता है वो लेस देन वन होता है। तो लेस देन वन होने का क्या मतलब है? लेस देन वन होने का मतलब है जब फैट का रेस्पिरेशन होगा तो उसमें respiratory quotient less than one होगा। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे सी ओ टू जो है वो कम हो रहा है और ऑक्सीजन का ज़्यादा अमाउंट यूज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक समान नहीं है, इसलिए ये लेस देन वन है। सी ओ टू कम रिलीज हो रहा है और ऑक्सीजन ज़्यादा कंज्यूप्शन हो रहा है, ठीक है। अब जब प्रोटीन का बात करेंगे तो प्रोटीन का रेस्पिरेटरी कोशेंट क्या रहेगा? तो प्रोटीन का रेस्पिरेटरी कोशेंट रहेगा जीरो पॉइंट नाइन। तो इसमें भी समझ में आ रहा है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड यूज हो रहा है और ऑक्सीजन यूज हो रहा है उसका सेम अमाउंट नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ एक लाइन लिखा हुआ इंपॉर्टेंट है जो मैंने लाइन अंडरलाइन हाईलाइट किया हुआ, प्योर प्रोटीन्स और fats are never used as respiratory substrate. तो प्योर प्रोटीन और फैट कभी यूज नहीं किया जाता रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट के अंदर। हम लोगों ने देखा कि फैट को फैटी एसिड ग्लिसरॉल में तोड़ा, फिर उसके बाद उसको एसिटाइल सीओ में कन्वर्ट किया, प्रोटीन को भी अमीनो एसिड के बाद acid pyruvic acid acetyl CO में कन्वर्ट किया, तब जाके उसको रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट में यूज किया। चलिए अब समरी आ गया, मीन्स अब यहाँ से चैप्टर का एंड होता है और इसमें इसके बाद क्वेश्चन आता है। तो मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले NCERT की क्वेश्चन जरूर सॉल्व करें। चलिए अब यहाँ से हम लोग का चैप्टर खत्म हुआ रेस्पिरेशन। अब जो चैप्टर 15 है उसमें हम लोग मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। अब मैं यहाँ से आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को आप लोगों ने अंत तक देखा होगा और मेरे चैनल अच्छी लगी होगा, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दिए होंगे। अगर नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। चलिए बाय बाय, अब हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, ध्यान रखिए, खूब मन लगा के पढ़िए और खूब खेलिए। चलिए बाय बाय।